समादरणीय बंधुगण, रमणीक द्वीप फिजी से आप सभी लोगों को हार्दिक नमस्कार। निसंबुला बिनाका। हमारा मुद्दा जो है आज आपके सामने प्रस्तुति का, वो जो भारतीय डायस्पोरा है, यानी कि जो हिंदू कौम भारत से बाहर है, हिंदू है लेकिन भारतीय नहीं है क्योंकि वो यहाँ का पैदा नहीं है, यहाँ की उसकी कोई व्यवस्था नहीं है, हालाँकि हम यहाँ के थे। कैसे अपने देश में अपने सिद्धांतों को लेकर शिक्षा पर बल दिया और अपने आप को संवारे, ये मेरा प्रमुख विषय है। फिजी की पॉपुलेशन 900,000 है, जिनमें से करीबन दो दो सौ सत्तर हज़ार हिंदू हैं। हम कैसे फिजी पहुँचे उस बात को बाद में लाएँगे, लेकिन यहाँ पर आपको दिखलाते हैं कि क्यों हम लोग शिक्षा पर विशेष ध्यान दिया। School, primary school, secondary school हमारे सब मिलकर 906 हैं। इनमें से 60 प्रतिशत हिंदू लोग संचालित करते हैं। वहाँ पर तीन यूनिवर्सिटीज़ हैं, जिसमें से यूनिवर्सिटी ऑफ फिजी, जिसका मैं कुलपति हूँ, रजिस्ट्रार हूँ, वो हिंदुओं के द्वारा संचालित है। वहाँ पर दो नर्सिंग स्कूल्स हैं, जिसमें से एक हिंदुओं से संचालित है, जो टी एस I संगम के द्वारा संचालित किया जाता है। हमारी सफ़र यात्रा जो है वो गिरमिट प्रथा से शुरू हुई, जब ब्रिटिश कॉलोनाइजर्स हमारे पितरों को यहाँ से ले जाकर फिजी में बसाया। करीबन साठ हज़ार भारतीय यहाँ से फिजी पहुँचे। ये प्रथा भारत फिजी के लिए अठारह सौ उन्नासी में शुरू हुआ, 1879 में। सबसे पहले बोट जो था वो लियोनिदास था, उसमें चार सौ फोर हंड्रेड एंड सिक्सटी एट भारतीय पहुँचे। उसके बाद में सोलह उन्नीस सौ सोलह में हमारी पॉपुलेशन जो थी साठ हज़ार पाँच सौ तिरपन हो गया। Thank you. फिर आगे चलते हैं कि हम कैसे अपने आप को संगठित करके और अपने आप को उस आप बियाबान जंगल वाली जगह को अपनाया और आगे बढ़े। सो सबसे पहले मैदान में आर्य समाज की सिद्धांत को लेकर जो लोग वहाँ पहुँचे थे, उन्होंने आर्य समाज को कायम की और ये, ये आर्य समाज 1904 में बना।
दिसंबर 25 तारीख को बना, क्योंकि साल भर हमारे पूर्वज खेतों में काम करते रहे, केवल 25 तारीख को उनको छुट्टी मिलती रही। इसलिए 25 तारीख को उन्होंने संगठित होकर जो हमारा भी कैपिटल है सुबह, वहाँ पर मिलकर उन्होंने आर्य समाज का नींव डाला 1904 में। इससे पहले आर्य समाज ने कई जगहों पर छोटी छोटी जो ग्रामीण इनफॉर्मल एजुकेशन सेंटर्स है उनको कायम किया। और आज आर्य समाज फिजी में पंद्रह प्री स्कूल्स जिसको किंडरगार्टन कहते हैं, उन्नीस प्राइमरी स्कूल, सात सेकेंडरी कॉलेजेस और एक यूनिवर्सिटी को संचालित करती है। सबसे पहला हिंदुओं का पाठशाला 1918 में बना, जिसका नाम गुरुकुल दिया गया। उसके बाद में 2005 में यूनिवर्सिटी ऑफ फिजी बनी। हम क्यों शिक्षा पर बल दिए? क्योंकि जो लोग यहाँ से भारत से गिरमिट कमाने के लिए फिजी पहुँचे, उनमें से पाँच प्रतिशत, फाइव परसेंट केवल कुछ स्थितियों में पढ़े लिखे थे, बाकी बिल्कुल अनपढ़ गवार साधारण लोग। इसलिए जो फाइव परसेंट पढ़े लिखे समझदार लोग थे, उन्होंने सबसे पहले शिक्षा पर बल दिया। और शिक्षा पर बल इसलिए दिया क्योंकि अगर शिक्षित व्यक्ति होगा तो वेदों को पढ़ सकता है, रामायण को पढ़ सकता है, गीता को पढ़ सकता है और जो हमारी परंपरा है उसको जागृत कर सकता है। इसलिए foundation of Fijian Hindu diaspora was कि हम अपने धर्म की रक्षा के लिए शिक्षा पर बल दें। और ये जो भावना थी वो महर्षि दयानंद की एक कथन पर था कि शिक्षा जो है वो सभी की जिम्मेवारी है, ना कि केवल सरकार की। सरकार तो हमारे विरोध में थी, फिर भी हमारे पास शक्ति हुई कि हम लोग ऐसा किए। और उसके बाद आर्य समाज का एक नियम भी कहता है कि अविद्या का नाश और विद्या की वृद्धि करनी चाहिए। मोस्ट कंपेलिंग अरेंजमेंट वाज कि जो कॉलोनियल गवर्नमेंट था उसने शिक्षा पर कहा कि अगर भारतीय शिक्षित होना चाहते हैं तो उनको वापस भारत जाना चाहिए। हमारी अवस्था वहाँ पर मजदूरों की है, हम किसान वर्ग के हैं, हम किसानी करें, मर जाएं मिट जाएं, लेकिन शिक्षा पढ़ाई नहीं करनी। वो दूसरा विषय था जिसने भारतीय पढ़े लिखे लोगों को उत्साहित किया कि हम अपने बच्चों को पढ़ाएं। 1904 में आर्य समाज एजुकेशनल लीड प्लेयर हुआ। 1926 में टीएसआई संगम जुटा। 1941 में आंध्रा संगम जुटा।
1952 में गुजरात एजुकेशन सोसाइटी बनी 1958 में सनातन धर्म बना 1991 में सिख एसोसिएशन आया और इन सभी हिंदू संस्थाओं का केंद्र बिंदु था कि हम अपने शिक्षा और धर्म को कायम करने के लिए शिक्षा पर बल दें। लेटर इंटर ऑर्गेनाइजेशनल कोलैबोरेशन शुरू हुए क्योंकि अकेला कुछ कर नहीं पा रहे थे, इसलिए सबने मिलकर एक संगठन बनाई और उन मुद्दों पर बात करना शुरू किया जो हर एक भारतीय पर लागू होता रहा उस समय। वो चाहे आर्य समाजी हो, चाहे सनातनी हो, चाहे सिख हो, चाहे गुजरात संस्था से हो या इस्लाम भाई हो, कोई भी हो, उस मुद्दे पर खड़े हुए कि हम सब भारतीय हैं और हम सब यहाँ पर एक रूप से देखे जाते हैं। और ये जो विषय लिए थे वो हमारा जो थीम है, संगच्छध्वम संवदधम, कि हम साथ चले, साथ बोले, साथ किए, उन्होंने बहुत दिन पहले ही शुरू कर दिया, क्योंकि वो जानते थे कि जब तक कलेक्टिव एंटरप्राइजिंग नहीं होगा तब तक हम आगे नहीं बढ़ सकते। फिजी में हिंदू सोशल, कल्चरल, एजुकेशनल और पॉलिटिकल जर्नी बहुत चैलेंजिंग थी हमारे लिए। हिंदू मेजोरिटी गवर्नमेंट दो उन्नीस सौ निन्यानवे में उसको सत्ता पलटाव के कारण हटा दिया, एटी सेवन में हटाया गया था, फिर उसके बाद में 2000 में भी हटाया गया। और हिंदू जो वहाँ के थे, यानी भारतीय जो वहाँ के थे, वो बहुत ही तकलीफ़ों से गुजरे। ये आपके देखने के लिए है, अब समय बहुत कम है, कैसे कैसे हम अपने आप को आगे बढ़ाए। हम जो थीम है हमारा उस पर कंक्लूड करते हैं। ऋग्वेद का ये मंत्र है, वो कहता है कि हम साथ चलें, अपने विचारों को हार्मोनाइज करें, जो भी रखें सामने वो सबका बल उस पर हो, और हम ईश्वर की आराधना करें ताकि हम स्वर्ग को जा सकें। ये कॉन्फ्रेंस थीम पर हम कह रहे हैं कि हमारा जो विचार हो एकता भर पूर्ण हो, हम एक विषय को लेकर चलें, हमारा जितनी भी बातें हो सब एक डायरेक्शन में हो, हम कॉमन डिज़ायर्स लेकर चलें, हमारा जो दिल है वो बंधा हुआ हो एक दूसरे के साथ, हमारे इंटेंशंस जो सही हों और हम परफेक्ट यूनियन में रहें। अभी दो तीन दिन से मैं देख रहा हूँ यहाँ पर कि लोग अपना अपना विचार मुद्दे को लेकर चल पड़ते हैं और बहस करते हैं, और बहस को छोड़ते नहीं, वहाँ पर लगे रहते हैं उस पर। आपने बात कह दी, बात खत्म। Let Hindu Vishwa Parishad organise those things.
और थीम का अंतिम बात है ये कि जैसे कि हिंदू फिजी में हर हर जगह की तरह अपना काम डेप्थ से करते हैं, डॉगमेटिक बिलीफ जो आ जाते हैं वो रोड़ा बन जाते हैं हमारे लिए। हमने यूनिवर्सिटी पर एक कलेक्टिव अरेंजमेंट किया कि सभी धर्म के लोग यूनिवर्सिटी के काउंसिल पर हों, लेकिन कुछ लोग <clears throat> दो चार दिन आने के बाद अपने आप बगल हो गए, क्योंकि कहे कि मैं आपके साथ या आर्य समाज के साथ या काउंसिल के साथ बात नहीं कर सकता। <clears throat> फिजी फिजी हिंदू डायस्पोरा न कि केवल फिजी में बल्कि ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड और किन्हीं किन्हीं क्षेत्रों में अमेरिका में भी अपना योगदान दिया है। और ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड में उनकी कार्य क्षेत्र रिलीजन और एजुकेशन में बहुत ज़्यादा है, वहाँ पर अपना योगदान देते हैं। और ये हमारे लिए खुशी की बात है कि हम लोगों ने फिजी से पढ़ा लिखा विद्वान, डॉक्टर, मास्टर, टीचर, लॉयर, ये सब ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड भेजकर वहाँ पर हिंदुओं की संगठन बड़ा की और वहाँ पर हिंदू की जो विचारधाराएँ वो जागृत हुई। Creating networking resources for civilization for re emergence. किसी ने कहा हम कभी डूबे नहीं थे तो ऊपर नहीं आना है, हम थे, हैं और रहेंगे। तो इसलिए मैं यही कहता हूँ कि हम भी फिजी में हैं, रहें, हैं और रहेंगे, और आपका योगदान हो तो हम फिजी को भी छोटा भारत, जैसे अभी कहते हैं लिटिल इंडिया, वैसे ही बनाकर जागृत रखें।